Hello everyone, so आज हम सीखेंगे के Fisher Formula से Sawhors Formula और Newman Formula कैसे यह बनाया जाता है So, How to Convert Fisher Formula into Sawhors Formula and the Newman Formula So, you can see here the Fisher Formula जैसे के हम two-dimensional होता हैं इस तरह से बनाते हैं And Newman Formula इस तरह से एम-sawhors तो चलो start करते हैं कि हम कैसे convert करेंगे तो फिर्स्टली हम लेंगे Fischer formula और उससे हम saw horse में convert करेंगे जैसे कि यह formula है और इसमें यह mesotartric acid है इस तरह से और इसमें दो chiral center है you can see here और दो group यह similar दो group हैं COOH here and दो horizontal line पर हैं HOH तो यहां पर suppose यह 1 यह 2 है और यह 2-3 carbon तो यह bond जो है यहां पर दिया हुआ है and यहां पर जब भी हम इसे saw horse में बनाते हैं तो सबसे पहले यह Fischer formula जो बनता है basically eclipse form में होता है तो हम इसको यहां पर इस तरह से teddy line कीचते हैं जैसे कि यह suppose that carbon number 2 है और यह front carbon हमारा 3 माल लेता है तो इसमें इस तरह से करते हैं फिर उसके बाद यहां पर दोनों पर हम सीधा y बनाते हैं इस तरह से similarly यहां पर भी सीधा यह just one minute yes यहां पर हमने सीधा y बनाया और यह तो दो y बन गए यहां पर यह वाला 3 carbon यहां पर है और इसमें जो y पर जो यह नीचे वाला जिसा है यहां पर ऊपर वाला 2 पर जो CW जोड़ा होगा है तो CW यहां पर आ गया यहां नीचे वाला CW वो यहां पर आ गया नाव नीचे वाले में H left में है तो H left में OH right में और दूसरे second carbon पर भी H left में है OH right में और 802 प्रहक में के सब्सक्राइं सब्सक्राइब करना होता है ये लास इसटेबला होती है इस से ant flag ॖ होती है ने देरल पर इंठ्राइब दी मैं तो ईसटेर्ग एगड़ करना शस्ता सब्सक्राइब होते है तो यहाँ पर 180 डिग्री रोटेशन करते हैं अराउं बॉन किसके 2, 3 बॉन जो 2nd carbon C2 and C3 बॉन जो यह है इसमें 180 डिग्री रोटेशन किया जाता है 180 डिग्री रोटेशन करेंगे तो front carbon को हम generally rotate करते हैं तो वैसे ही हम यह थोड़ी tilted line कीचते हैं तो पिछला वाले में कोई change नहीं करते हैं as it is लिखना है यहाँ पर h left में है o h right में c wh नीचे बट यहाँ पर जो है यह c wh हमने ऊपर rotate कर दिया अब यह c wh बाकी इनका कैसे लिखना है तो देखिए c wh यहाँ पर है यहाँ से हम अगर clockwise चलें तो हैं पर clockwise चलने पर हाइड रोजन पहले आता है तो similarly जीस से यह पर है तो यहाँ पर अगर हम क्लोब चलेंगे तो यहां से क्लोक वाई जाने पर हाइड रोजन इधर आता है और ऊच इधर आता है तो यहाँ पर अगर एच आएगा पहले तो एच लिख दिया और फिर उसके बाद को लोग वाई आगे वह एचा जाएगा तो इस यहाँ पर जो है यह स्टेगर्ड फॉर्म स्टेगर्ड फॉर्म तो स्टेगर्ड फॉर्म इसमार इसको जो है जरूरी नहीं हम इस लाइन को ऐसे ही कीचे इसको टेडा इससे बना सिब्सक्राइब, नीचे वाला हम ले लेते हैं वह हमेरे पास होगा नाउ यहाँ पर हो जाएगा सी डबल ओ एच एंड ही और इसके बाद अगें 180 डिग्री रोटेशन तो रोटेशन कहां हो रहा है रोटेशन सी टू एंड सी थी के बीच में 180 डिग्रोटेशन फ्रंट कारवन को हम रोटेट कर रहे हैं तो हम इस तरह से बना सकते हैं यहां पर इसको सीधा ऐसे रहने दीजे बड़ यहां पर उल्टा वाई बनाना है यह यहां पर कुछ चेंज नहीं होना जो बैक कारवन हैं यह यहां पर आगया वही सी डबल वाज के राइट साइट पर जाने पर यहां पर राइट साइट अगर जाएंगे तो एच पहले लिख देंगे बच्छी भी प्लेस पर ओवेच तो इस इस दा इस टेगर ओं एन इस इस दा सोहर्स फॉर्मॉला किसी तरह से लिख सकते हैं आइधर लाइक दिस और लाइक दिस सिंपल नाओ अब है नेक्स्ट के हाउ टू कनवर्ट फिशर फॉर्मॉला इंटू नूमन फॉर्मॉला में क्या होता है हम यह जो देखते हैं मॉलिक्यूल को वह इस बॉंड के थ्रू देखते हैं जो सी टू एन सी थ्री तो जब दो इ यह हम बना रहे हैं फ्रेंट कार्बन तो बेसिकली यहां फ्रेंट कार्बन से ऐसे ही इसमें भी एकलिस बनाना है पहले क्योंकि एकलिस फॉम में होता है यह तो पहले एकलिस फॉम में बना लिया और पीछे वाला भी हमने उसको भी वाई फॉम में लिख लिया ऐसे ही तो और 2 carbon इसके पीछे वाला है, वो back side में है, जो दिखनी रहा है, तो 2, 3 पर हमारा H left में, OH right में, and 2 पर भी हमारा H left में, and OH right में हैं, और नीचे जो है दोनो, C, O, H, तो यह हमारा बन गया, eclipsed form, eclipsed form बन गी, which is the less stable form, अब इसमें, again, 180 degree, rotation, round, bond, कौन सा? C2, and C3, तो उसके rotation करेंगे, front carbon को भी हमें rotate करना है, तो यहाँ पर, front carbon को हम इसको rotate करता हुआ दिखाएंगे, जब पीछे वाले bone जो है, यह carbon, front carbon है, तो पीछे वाले bone यहाँ पर, इससे attach नहीं कर सकते, वो सीधा Y बनाना है, वो पिछले carbon से attach हैं, तो इस carbon के पीछे छुपा हुआ है, तो हम इससे attach नहीं करेंगे यहाँ पर, तो सिर्फ यह periphery इससे दिखाएंगे, peripheral, यहाँ पर बाहर निकलते हुए, projecting outside, तो यहाँ पर यह COOH अब यह उपर आ गया, यहाँ पर COOH as it is था, back carbon पे, C2 जो था, और H left में था, OH right में था, पर यहाँ पर जो है, जब र इस पर, OH लिख दीजे, तो this will be the staggered form and this is more stable form, more stable form क्योंकि यहाँ पर bulky group, काफी दूर है, 180 degree, they are far apart from each other and यहाँ पर पास-पास होने की विए से इसमें, long-prone pair में, repulsion हो जाता है, इसकी विए से इसकी energy high हो जाती है, और यह less stable हो जाता है, this is the less stable form and यह यह जो दोनों form है, basically यह newman form है, newman formula और newman projection formula, तो हम जो लिखते हैं, वो most stable form तक बनाता है, क्योंकि यही most stable form है, इसकी newman formula में, तो यहाँ तक हमें बनाना होता है,